श्री मद्वाल मी की रामायन, अयोध्या कांड, अध्याय बासट, दुखी हुए राजा दश्रत का कौसिल्या को हाथ जोड़कर मनाना और कौसिल्या का उनके चरणों में पढ़कर ख्षमा मांगना. शोक मगन हो कुपित हुई श्री राम माता कौसिल्या ने जब राजा दश्रत को इस प्रकार कथोर वचन सुनाया, तब वेदू, खित होकर बड़ी चिन्ता में पढ़ गए. चिन्तित होने के कारण राजा की सारी इंद्रिया मोह से आच्छन हो गई. तदनंतर दीर्ग काल के पश्चात शत्रूओं को संताप देने वाले राजा दश्रत को चेत हुआ. होश में आने पर उन्होंने गरम-गरम लंबी सांस ली और कौसलिया को बगल में बैठी हुई देख वे फिर चिन्ता में पढ़ गए. चिन्ता में पढ़े-पढ़े ही उन्हें अपने एक दुशकर्म का स्मरन हो आया, जो इन शब्द वेधी बान चलाने वाले नरेश के द्वारा पहले अंजान में बन गया था. उस शोक से तथा श्री राम के शोक से भी राजा के मन में बड़ी वेधना हुई. उन दोनों ही शोकों से महाराज संतप्प होने लगे. उन दोनों शोकों से दगधा होते हुए दू, खी राजा दशरत नीचे मूह किये थर-थर कापने लगे और कौसलिया को मनाने के लिए हाथ जोड़ कर बोले. कौसलिये, मैं तुमसे निहोरा करता हूँ, तुम प्रसन हो जाओ. देखो, मैंने ये दोनों हाथ जोड़ लिये हैं. तुम तो दूसरों पर भी सदा वातसलिय और दया दिखाने वाली हो, फिर मेरे प्रती क्यूं कथोर हो गई? देवी, पती गुनवान हो या गुनहीन, धर्म का विचार करने वाली सती नारियों के लिए वह प्रत्यक्ष देवता है. तुम तो सदा धर्म में ततपर रहने वाली और लोक में भले बुरे को समझने वाली हो. यद्यपी तुम भी दू, खित हो तथा पी मैं भी महान दू खमे पड़ा हुआ हूँ, अतह तुम्हें मुझसे कथोर वचन नहीं कहना चाहिए. दू, खी हुए राजा दशरत के मुख से कहे गए उस करुना जनक वचन को सुनकर कौसल या अपने नेत्रों से आसू बहाने लगी, मानो छत की नाली से नूतन, वर्षा का जल गिर रहा ह वे अधर्म के भय से रो पड़ी, और राजा के जुड़े हुए कमल सद्रिश हाथों को अपने सिर से सता कर घबराहट के कारण शीगरता पूर्वक एक-एक अक्षर का उच्चारन करती हुई बोली देव, मैं आपके सामने प्रित्वी पपड़ी हूँ, आपके चर्णों में मस्तक रख कर याचना करती हूँ, आप प्रसंध हों, यदि आपने उल्टे मुझसे ही याचना की, तब तो मैं मारी गई मुझसे अपराध हुआ हो तो भी मैं आपसे क्षमा पाने के योग्य हूँ, प्रहार पाने के नहीं पती अपनी स्त्री के लिए इहलोक और परलोक में भी स्प्रहनिया है, इस जगत में जो स्त्री अपने बुद्धिमान पते के द्वारा मनाई जाती है, वो कुल स्त्री कहलाने के योग्य नहीं है धर्मग्य महाराज, मैं स्त्री धर्म को जानती हूँ और यह भी जानती हूँ कि आप सत्यवादी है, इस समय मैंने जो कुछ भी न कहने योग्य बाद कह दी है, वो पुत्रशोक से पीरित होने के कारण मेरे मुख से निकल गई है शोक धैर्य का नाश कर देता है, शोक शास्त्रग्यान को भी लुप्त कर देता है, तथा शोक सब कुछ नश्ट कर देता है, अतह शोक के समान दूसरा कोई शत्रू नहीं है शत्रू के हाथ से अपने उपर पड़ा हुआ शस्त्रों का प्रहार सह लिया जा सकता है, परंतु देवश प्राप्थ हुआ थोड़ा सा भी शोक नहीं सहा जा सकता श्री राम को वन में गए आज पांच राते बीद गई, मैं यही गिंती रहती हूँ, शोक ने मेरे हर्ष को नश्ट कर दिया है, अतह ये पांच रात मेरे लिए पांच वर्षों के समान प्रतीत हुई है श्री राम का ही चिंतन करने के कारण मेरे हरिदय का ये शोक बढ़ता जा रहा है, जैसे नदियों के वेग से समुद्र का जल बहुत बढ़ जाता है कौसलिया इस प्रकार शुब वचन कही रही थी कि सूर्य की किरने मंद पढ़ गई और रातरिकाल आ पहुँचा देवी कौसलिया की इन बातों से राजा को बड़ी प्रसन्नता हुई, साथ ही वे श्री राम के शोक से भी पीरित थे, इस हर्ष और शोक की अवस्था में उन्हें नींद आ गई